जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल PATHSHALA WITH KK। जैसा कि आप लोगों को पता है दोस्तों, bihar police का एग्जाम जो है वह 7 अगस्त से शुरू होने वाला है। तो ऐसे में, ऐसे में आप लोग को अपनी तैयारी को बढ़ा देनी चाहिए, है ना। बिल्कुल भी, बिल्कुल भी आप स्थिर मत रहिए, जितना भी आपको लगाना है लगा दीजिए। और मैं सबसे, अ, ज़्यादा तो ये, अ, कमेंट पढ़ता हूँ आप लोगों के कि सर क्या पढ़े क्या पढ़े। तो देखिए, कुछ नया पढ़ने की कोशिश में बिल्कुल ही मत रहिए कि ये पढ़ें। जो आपने पढ़ा है उसको रिवीजन करिए और जो मैं आपको, अ, क्वेश्चंस करा रहा हूँ उसको करते रहिए। भरोसा मानिए कि एग्जाम में आप बेहतर करके आएंगे अन्य छात्रों से, है ना। और ज़्यादा उछलेंगे क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े, उसमें सब कुछ आपका डिस्टर्ब हो जाएगा। तो चलिए पहला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। पहला प्रश्न क्या है, अंतरिक्ष में प्रमोचित, अ, सबसे पहला उपग्रह किसके द्वारा छोड़ा गया? अंतरिक्ष में, तो अंतरिक्ष में छोड़ने वाला सबसे पहला उपग्रह जो है वह पूर्व सोवियत संघ यानी रूस के द्वारा छोड़ा गया। बहुत ही इजी सवाल है, लेकिन आपको ध्यान रखना है। चलिए दो नंबर सवाल, पवन चक्की कहाँ का राष्ट्रीय स्मारक है? पवन चक्की जो है वह डेनमार्क का राष्ट्रीय स्मारक है। कहाँ का है? डेनमार्क का, ध्यान दीजिएगा। चलिए तीन नंबर सवाल की ओर चलते हैं। फ्रांस की सरकारी रिपोर्ट को प्रकाशित किया जाता है, कैसे किया जाता है भैया? तो येलो बुक में। जी हाँ, फ्रांस की सरकारी जो, अ, रिपोर्ट है उसको प्रकाशित किया जाता है येलो बुक में, ध्यान दीजिएगा। चलिए चार नंबर सवाल की ओर चलते हैं। बीमर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो बीमर शब्द का जो संबंध है वह क्रिकेट से है। अ, देखिए अभी हाल ही में जो, अ, चल रहा था आईपीएल, तो आपने देखा कि विराट कोहली जो है वह बीमर, अ, बॉल पर आउट हुआ है ना। बीमर का मतलब कि बैट्समैन के कमर के ऊपर जो बॉल आ रहा है उसको बीमर कहा गया। तो बीमर का संबंध जो है वह क्रिकेट से है। तो बढ़िया प्रश्न है, पूछा जाएगा, ध्यान रखिएगा। शतरंज के बोर्ड को क्या कहा जाता है? शतरंज आपने खेला होगा तो देखा होगा कि चौकोर चौकोर ऐसे करके बोर्ड बना रहता है, है ना, ऐसे ऐसे। तो इस बोर्ड को क्या कहा जाता है? तो इस बोर्ड को चेकर बोर्ड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Checker board. चलिए छह नंबर सवाल, सत्रहवें ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक का आयोजन जो है वह कहाँ में होगा? सत्रहवें ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक जो 2024 में होना है वह होगा भैया पेरिस में। कहाँ में होगा? पेरिस में। ध्यान देना है बच्चों, कहाँ में? पेरिस में। चलिए सात नंबर सवाल, पहला ओलंपिक खेल कब और कहाँ में हुआ था? तो पहला ओलंपिक खेल यूनान, और वर्ष पूछे तो 1896 में हुआ था। पहला ओलंपिक खेल कब और कहाँ? तो एथेंस यूनान में, वर्ष 1896।
ए, आठ नंबर सवाल की ओर देखिए, इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र में चर्चित शब्द रोम, आर ओ एम, क्या है? आर ओ एम है ना, ध्यान दीजिए, R O M. R O M का पूर्ण रूप यानी फुल फॉर्म क्या है? तो आर ओ एम का फुल फॉर्म है read only memory. R O M का फुल फॉर्म क्या है भैया? तो आर ओ एम यानी रीड ओनली मेमोरी है ना, ये इसका फुल फॉर्म है। इसमें सूचनाएं स्थायी रूप से इकट्ठा रहती हैं, ये ध्यान दीजिएगा। चलिए नौ नंबर सवाल, यह सरसों के तेल में बटर येलो की मिलावट की जांच करने में सहयोग करता है। तो सीडी स्ट्रिप से सरसों के तेल में जो बटर येलो मिलाया जाता है उसकी जांच की जाती है। चलिए दस नंबर सवाल, बहुचर्चित कंपनी डेल, जो डेल कंपनी है इसका मुख्यालय कहाँ में स्थित है? डेल का मुख्यालय जो है वह अमेरिका में है। किस कंपनी का? तो डेल जो कंपनी है इसका मुख्यालय अमेरिका में है, ध्यान दीजिए। ग्यारह नंबर सवाल, चंद्रयान टू को किस तिथि को प्रक्षेपित किया गया है? तो चंद्रयान टू को 22 जुलाई 2019 को प्रक्षेपित किया गया है, ध्यान दीजिएगा। देखिए दोस्तों, आप लोग को लग रहा होगा कि बड़ा इजी प्रश्न है, तो आपको पता है कि इजी प्रश्न में ही आप गलत करते हैं और बहुत ज्यादा जटिल प्रश्न नहीं पूछता है। जो प्रश्न सामान्यतः सारे एग्जाम में पूछा जाता है वही यहाँ भी पूछा जाता है। तो जो भी करा रहा हूँ करिए, एग्जाम में रिजल्ट हर हाल में आपका होना ही है। पेस मेकर का उपयोग किया जाता है, तो पेस मेकर जो है उसका उपयोग कैसे किया जाता है भैया? तो हृदय की गति जब कम हो जाती है तो उसे सामान्य अवस्था में लाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ध्यान दीजिएगा। देखिए अभी कुछ दिन पहले चिकनगुनिया जो था बीमारी बहुत तेजी से वा-, वायरल हुआ था। तो चिकनगुनिया का कारण क्या है? मादा एडिज मच्छर से चिकनगुनिया होता है। जी हाँ, चिकनगुनिया होने का कारण मादा एडिज मच्छर। अब अगला प्रश्न, टाइफाइड होने का कारण क्या है? तो टाइफाइड होने का कारण है जीवाणु, और जीवाणु में साल्मोनेला टाइफी। जी हाँ, साल्मोनेला टाइफी जीवाणु टाइफाइड का कारण बनता है। चलिए पंद्रह नंबर सवाल, चेचक होने का कारण। अभी आपने टाइफाइड पढ़ा, अब आप पढ़ लीजिए चेचक। तो चेचक होने का जो कारण है वह है वायरस, और कौन सा वायरस भैया? तो वह है वेरियोला वायरस। कौन सा वायरस? Variola virus. चलें आगे, सोलह नंबर सवाल, किसका रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है? क्या है? कैल्सीफेरॉल। तो विटामिन डी का जो रासायनिक नाम है वह कैल्सीफेरॉल है, ध्यान दीजिएगा। सत्रह नंबर सवाल देख लीजिए।
किस विटामिन का संश्लेषण हमारे शरीर में होता है? हमारे शरीर में होता है भैया, तो वह दो विटामिन है, विटामिन के और विटामिन डी। इन दोनों का संश्लेषण हमारे शरीर में होता है, ध्यान देना है। किसका? विटामिन के और डी। अठारह नंबर, ऑक्सीजन का हमारे शरीर में वहन कौन करता है? कौन होता है भैया ऑक्सीजन हमारे शरीर में? तो हीमोग्लोबिन जो है वह वहन करता है हमारे शरीर में ऑक्सीजन का, तो ध्यान दीजिएगा। अठारह नंबर सवाल, ऑक्सीजन का हमारे शरीर में वहन कौन करता है? तो आप बताएंगे कि हीमोग्लोबिन जो है इसका वहन करता है। चलिए उन्नीस नंबर सवाल, किसे लड़ो एवं उड़ो हार्मोन कहा जाता है? किसे लड़ो एवं उड़ो हार्मोन कहा जाता है भाई? तो अधिवृक्क से निकलने वाले हार्मोन्स को, अधिवृक्क जो ग्रंथि होती है उससे निकलने वाले हार्मोन को लड़ो एवं उड़ो हार्मोन कहलाता है। यानी कि एड्रिनल, एड्रिनल ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन को ही लड़ो एवं उड़ो हार्मोन कहा जाता है, ध्यान दीजिएगा। चलिए बीस नंबर सवाल, बीस नंबर सवाल देखते हैं क्या कह रहा है। मोलस्का, मोलस्का में उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? मोलस्का में उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? तो यह मूत्र अंग के द्वारा। किसके द्वारा? मूत्र अंग के द्वारा होता है मोलस्का में उत्सर्जन, ध्यान दीजिएगा। इक्कीस नंबर सवाल, यह मानव शरीर में अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित कर देता है। तो मानव शरीर में लीवर यानी कि यकृत जो है वह अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित कर देता है। अब आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि मानव शरीर का कौन सा अंग या कौन सी ग्रंथि अमोनिया से यूरिया में बदलता है, अमोनिया को यूरिया में बदलता है, तो बताएंगे लीवर या यकृत। ओके, चलिए बाईस नंबर सवाल, इजी है, पूछा भी गया है। मूत्र का पीएच मान होगा, तो मूत्र का पीएच मान कितना होगा भैया? तो मूत्र का जो पीएच मान है वह होगा छह, क्योंकि अब छह है तो ये अम्लीय हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि जब पीएच मान सात होता है, कितना होता है? तो उदासीन होता है। सात से अगर प्लस होगा तो क्षारीय होगा, और सात से अगर माइनस कम होगा तो अम्लीय होगा। तो ये भी ध्यान देना है। मूत्र आपसे पूछे तो बताएंगे अम्लीय होगा। चलिए तेईस नंबर सवाल देख लेते हैं क्या कह रहा है। हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली नसें, अब यहाँ पर नसें शब्द का प्रयोग नहीं होगा, लेकिन जो नली का प्रयोग कर सकते हैं। हृदय से शरीर की ओर, मतलब ये आपका हृदय है, है ना, और यहां से जो रक्त ले जा रहा है वो शरीर की ओर ले जा रहा है, तो हृदय से शरीर की ओर ले जाता है वह आर्टरी होता है, यानी धमनी होता है। और शरीर से हृदय की ओर तो वह हो जाएगा वेन, वेन हो जाएगा। ये भी ध्यान दीजिएगा, यहाँ नसें काट दीजिए आप, यहाँ नसें नहीं होगा। हृदय से शरीर को रक्त ले जाने वाली नली जो है वाहिका कह लीजिए, तो वह है आर्टरी यानी धमनी। ध्यान देना है। अगला प्रश्न चलते हैं चौबीस नंबर सवाल, देखते हैं क्या कहता है।
यह अम्ल कांच में घुलनशील है। यह अम्ल कांच में घुलनशील है। कौन सा अम्ल है? तो यह एच एफ है, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल है। पच्चीस नंबर सवाल, बेकिंग पाउडर बनाने में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो बेकिंग पाउडर बनाने में टार्टारिक एसिड का प्रयोग किया जाता है। गांधार कला मिश्रण है, तो मूर्ति कलाओं की भारतीय और यूनानी शैलियों का मिश्रण है गांधार कला। कहाँ का मिश्रण है? भारतीय और यूनानी शैलियों का मिश्रण है गांधार कला। भारत में तेल, जी हाँ, भारत में तेल की पहली परिष्करणशाला स्थापित की गई। तेल रिफाइनरी कहाँ में? सीधा पूछ रहा है, तो यह डिगबोई में। कहाँ में? डिगबोई। और यह डिगबोई कहाँ में है भाई? तो यह डिगबोई असम में है। अगर पूछे कि भारत की पहली तेल रिफाइनरी डिगबोई कहाँ में स्थित है, तो बताएंगे असम। कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क, कंचनजंगा एक पार्क भी है, कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क भी है, वह सिक्किम में, वह भी सिक्किम में ही है, ध्यान दीजिएगा। चलिए उनतीस नंबर सवाल क्या कह रहा है देख लेते हैं। बिंदुसार, बिंदुसार के शासन के दौरान कहाँ अशांति हुई थी? तो बिंदुसार के शासन के दौरान तक्षशिला में विद्रोह हुआ था। कहाँ में हुआ था? तक्षशिला में। अशांति का मतलब वही कह रहा है, विद्रोह कहाँ में हुआ था। तो आपको बताना है कि यह विद्रोह जो है यह तक्षशिला में हुआ है। कहाँ में हुआ है? तक्षशिला में। चलिए तीस नंबर सवाल, अभी क्वेश्चन ऊपर चला गया था तो तीस नंबर सवाल देखिए यहाँ पर आ गया। भारत में, एक मिनट, हाँ, भारत में पुर्तगालियों का पहला गवर्नर कौन था? तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। जी हाँ, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा भारत में पुर्तगालियों का पहला गवर्नर है। कौन? Francisco de Almeida. अगला सवाल है, रबी फसल कौन नहीं है? तो आपको पता है कि जो चावल है यह रबी की फसल नहीं है। रबी की फसल में आपका चना, गेहूं, जौ ये सब आते हैं। एक रुपए के नोट जारी करता है तो भारत सरकार के द्वारा एक रुपए का नोट जो है वह जारी किया जाता है। बहुत ही इजी प्रश्न है, ध्यान दीजिए। चलिए तैतीस नंबर सवाल आगे आ जाइए। देखिए ये बार बार भटक जा रहा है। हाँ, तैतीस नंबर, सभी अम्लों का साझा तत्व है, तो सभी अम्लों में विद्यमान है हाइड्रोजन। क्या है? हाइड्रोजन। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, क्वेश्चन को बस घुमाया है, भाषा को घुमाया है। रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी? तो हेनरी बेकरेल के द्वारा रेडियोधर्मिता की खोज किस की गई थी। किसके द्वारा? हेनरी बेकरेल के द्वारा किया गया है। कीटों का संबंध है तो कीट आते हैं आर्थ्रोपोडा श्रेणी में, आर्थ्रोपोडा श्रेणी में आते हैं कीट जो हैं वह आर्थ्रोपोडा श्रेणी में आते हैं। विश्व का सबसे गहरा महासागर तो यह प्रशांत महासागर है। विश्व का सबसे गहरा महासागर है प्रशांत महासागर, ध्यान दीजिए। द्वितीय बौद्ध परिषद कहाँ में हुई थी? पहला राजगृह में और दूसरा जो है वह वैशाली में, है ना। दूसरा पूछ रहा है पहला राजगीर, दूसरा वैशाली। ओके, तीसरा पाटलिपुत्र, ये भी याद रखिए। अड़तीस नंबर सवाल, दिल्ली सल्तनत की सर्वप्रथम महिला शासिका, दिल्ली सल्तनत की सर्वप्रथम महिला शासिका वो प्रथम भी थी और अंतिम भी थी, इसका नाम था रजिया सुल्तान। तो याद रखिएगा दिल्ली सल्तनत की प्रथम महिला शासिका या अंतिम महिला शासिका तो रजिया सुल्तान आपको बताना है। उनतालीस नंबर सवाल, पृथ्वी का पलायन वेग है तो ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर, मीटर नहीं देखिए यहाँ पर टाइपिंग एरर है, मीटर है ना, मीटर लिख लीजिए, तो ये हो जाएगा आपका ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड। ध्यान दीजिए। चालीस नंबर, ध्वनि सबसे तेज किस माध्यम में चलेगी? आपको दे दे ऑप्शन में ठोस, द्रव और गैस। तो आप बताएंगे कि ध्वनि सबसे तेज जो है वह ठोस माध्यम में चलेगी। मधुबनी लोक चित्र, मधुबनी लोक चित्र शैली जो है यह किस राज्य का है? तो यह भैया बिहार का है। कहाँ का है? बिहार का, ध्यान दीजिएगा। चलिए बयालीस नंबर सवाल चलते हैं। संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? जब संसद में आ, किसी बात पर मतभेद होता है, किसी विधेयक पर, किसी बिल पर, तो संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति बुलाते हैं, ठीक है ना। अगर कभी पूछे कि बुलाता कौन है तो बताएंगे राष्ट्रपति। लेकिन यहाँ पूछा गया है कि अध्यक्षता कौन करता है, यहाँ क्या पूछा गया है? अध्यक्षता, है ना। तो अध्यक्षता पूछे तो आप बताएंगे लोकसभा स्पीकर यानी लोकसभा अध्यक्ष, ध्यान देना है आपको। चलिए तिरालीस नंबर, भारत में प्रमुख उर्वरक स्थल जिसका नाम है सिंदरी, यह किस राज्य में है? तो सिंदरी आपको पता है झारखंड राज्य में स्थित है। कहाँ में? झारखंड में, ध्यान दीजिए। चलिए चौवालीस नंबर, शैंपेन जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो शैंपेन जो जनजाति है यह अंडमान निकोबार में पाई जाती है। शैंपेन जो जनजाति है कहाँ पाई जाती है? अंडमान निकोबार। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन आप लोगों के लिए टास्क के रूप में छोड़ा गया है। यदि विलयन का पीएच मान जीरो है, हमने अभी आपको बताया है सात से ऊपर है क्षारीय, सात से नीचे है अम्लीय, सात है उदासीन। लेकिन यहां मैं आपके लिए पीएच मान जीरो दिया हूं, तो यह जब जीरो पीएच मान होगा तो विलयन कैसा होगा ये आपको बताना है, कमेंट करिएगा। छियालीस नंबर, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो यह अनुच्छेद 338 का में इसका वर्णन है, है ना। 338 के का में अनुसूचित जाति आयोग का वर्णन है, ध्यान दीजिए। किस खिलाड़ी को टर्मिनेटर कहा जाता है या टर्मिनेटर के नाम से जाना जाता है? बढ़िया प्रश्न है। तो हरभजन सिंह को टर्मिनेटर के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? टर्मिनेटर के नाम से जाना जाता है। देश रत्न के नाम से प्रसिद्ध है, तो देश रत्न के नाम से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है वह प्रसिद्ध है। कौन? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। वही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति बने। डब्ल्यूटीओ है ना, डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई है? तो ईस्वी पूछ रहा है एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को इसकी स्थापना हुई है, ध्यान दीजिएगा। हुमायूं का मकबरा किसके द्वारा बनाया गया है? तो हुमायूं का मकबरा हाजी बेगम के द्वारा बनाया गया है। कहाँ में बनाया गया है? तो दिल्ली में बनाया गया है। तो दोनों प्रश्न इससे ध्यान रखिएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि पचास जो VVI question थे वो आपने देखा, समझा, और अगर ये प्रश्न एग्जाम में आते हैं तो आप छोड़ेंगे नहीं, ये भी मैं आपसे उम्मीद करता हूं। तो वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, लेकिन समाप्त करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा निःशुल्क हमारे ही टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं, वहां से पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं, है ना। पीडीएफ करिए और एंजॉय करिए। फिर मिलेंगे, नमस्कार।